वेलकम टू मैं चैनल शिखास किचन चैनल में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आज फिर आपके लिए बिलकुल नया वीडियो लेकर आई हूँ वीडियो यदि अच्छा लगता है वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को करिए का लाइप साथ ही साथ मेरे चैनल शिखास किचन को सबस्क्राइब जरूर करें पताने वाली हूँ कि नारियल के छिलकों का क्या प्रयोग है बहुत सारे अलग-अलग उपयोग बताऊंगी दोस्तों कि नारियल के छिलकों का आप किस तरह से इस्तमाल कर सकते हैं जारतर हम लोग नारियल खा लेते हैं और नारियल खाने के बाद हम उसके छिलकों को फेक देते हैं परन्तु अब आप कभी भी नारियल के छिलकों को ना फेकें बहुत सारी और्ष्थियों में भी काम आते हैं और सांथ ही सांथ सौंदर में भी इनका प्रयोग किया जाता है किस तरह से नारियल के छिलकों का आपको इस्तमाल करना है दोस्तों आगे वीडियो में मैं आपको बताती हूँ यदि वीडियो अच्छा लगता है इन्फॉर्मेशन अच्छी लगती है तो वीडियो को एक छोटा सा लाइक जरूर दे सांथ ही शांथ शिखास किचन चैनल को सबस्क्राइब जरूर करें नारियल लिया है दोस्तों तो सबसे पहले आपको क्या करना है नारियल के छिलकों को उतार लेना है नारियल तो आप खाने में ले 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 अपनी चटनी में ले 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 किसी भी चीज में ले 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 बहुत सी रेसिपी बनती है परन्तु छिलकों को कभी भी ना फेकें किसी भी प्लास्टिक की थैली में पनी में भरकर आप इन छिलकों को स्टोर करके रखें दोस्तों ये बहुत ही जादा फायदे मन्न है खास कर जिन लोगों को बवासीर की परिशानी है पाइल्स की परिशानी है दोस्तों उनके लिए तो ये जो औजधी आज में आपके साँ शेयर कर रही हूँ बहुत ही फाइदेमन्द है ये ना सोचें कि एरे कोई साइड इफेक्ट होगा नारियल के छिलकों का कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है आप मेरे कहने से एक बार ट्राय करें पुराने से पुरानी बवासीर भी जड़ से समाप्त हो जाएगी दोस्तों तो किस तरह से आपको इसे तयार करना है इसके लि कर दिया है एक पुरानी कढ़ाई ले ली है दोस्तों कोई भी आप थोड़े भारी तले की कढ़ाई ले ताकि छिलकों को जलाने में आसानी हो तो बस हाई फ्लेम पर ही मैंने गैस को रखा है अभी और इस तरह से हिलाते हुए इसे पकाना है थोड़ी देर चलाना है दोस्त जब नारियल के छिलके को आपको जलाना है तो आप अपने किचन में ये काम ना करें अपने आंगन में बेट कर एंपने टैरिस पर आंगन में जहां तोड़ी खुली जगाए वहाँ करें क्योंकि इससे थोड़ासा धुआ आता है तो आपको परषानी होगी इसलिए धुए से बचने के लिए मैं भी इस कढ़ाई को अपने आंगन में ले आई हूँ आप देख सकते हैं और आंगन में मैं एक माचिस की काड़ी से इसे जलाना स्टार्ट कर दिया है नारियल के छिलके तो इतने सूखे होते हैं तुरंत ही आग पकड़ जाती है आग लग जाती है और साथ ही साथ आसानी से हम नारियल के छिलकों की भस्म तयार कर सकते हैं तो ये देखें छिलके जलना स्टार्ट हो गए हैं आपको छिलकों को जला कर आपको लेना है काम में इसकी राक नारियल की छिलके की जो राक होती है दोस्तों इसका ही हमें इस्तमाल करना है बवासीर को ठीक करने में पुरानी से पुरानी जो पाइल्स की आपको तकलीफ है वह जड़ से समाप्त हो जाएगी तो बजार से तो आप लोग बहुत सारी दवाईयां लेते हैं आजकल तो बहुत तरह तरह की दवाई आती हैं एक बार मेरे कहने से इस घरेलू उपचार को भी करके देखें जिसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है आप दो से तीन बार इसका इस्तमाल करेंगे आपको खुद को अंतर महसूस होने लगेगा तो बस इसी तरह से छिलकों को आपको जला लेना है तो मैं इसे आंगन में बैठके इसलिए कर रही हूँ आंगन में और इस सीरे से मैं छिलकेको जला लिया है तो आप भी किसी भारी बतं में या कोई मिट्टी का तसला हो आपके पास आप इसमें निजर को चिलकों को जला लें और जलाने के बाद आपको चाहिए इसकी राख तो सारे छिलके को जलाकर रख लूंगी ताकि जो नारियल की भस में है नारियल के छिलकों की जो भस में दोस्तों वो थोड़ी जादा quantity की तयार हो जाए रोज रोज ये प्रोसेस करने की जर्वत नहीं है और ये जो नारियल के छिलके की राख है इसे किसी भी डिब्बी में आप स्टोर कर लें कैसे लेना है अभी आगे वीडियो में मैं आपको बताऊंगी तो ये रेखे पूरे छिलके करीब करीब जल गए है तो धुआ बहुत जादा है इसलिए अच्छा हुआ मैंने इसे आंगन में ही किया है आप भी थोड़े खुली इसमें करें तो जादा अच्छा है थोड़ा सा करने के बाद आपको क्या करना है इसे चानना है दोस्तों ये जो भस्म तयार हो रही है आपको लेना है वन फोर्थ टी स्पून आधी का आधी चोटी चम्मज भस्म को आपको लेना है दही के सांथ ले चाज के सांथ ले बटर मिल्क बोलते हैं हम लोग या फिर मठा बोलते बवासीर को खत्म करने में बवासीर से राहत दिलाने में नारियल के छिलके की जो भस्म है वह किसी आउशदी से कम नहीं है बहुत ही अच्छी आउशदी दोसों पुराने समय में लोग इसका इस्तमाल करते थे और यह जो नुस्खा शेयर कर रही हूं न दोसों यह मेरे घर मेरी नानी ने यह नुस्खा दिया था मेरे परिवार में और बहुत ही ज्यादा फायदे मंद है उसी चीज को में आपके साँ शेयर कर रही हूं तो मैंने क्या किया दोसों यहां पर नारियल के जितने यह भस्म है आप देख एक मोटे तार की छनी ले लिए और आपको इसे चान लेना है क्या होगा दोसों इसे चानेंगे न तो जब हम इसे लेंगे ठोड़ा साभी एक दो कन इसके गरम है यह देखे तो अब ठंडा हो चुका है अच्छी तरह से और आपको क्या करना दोसों इसकी यह जो राक है इसकी जो भस्मे से डिब्बी में भर ले और ताकि अगर आपको सफेद बाल है तो सफेद बाल में यदि आप लगाएंगे नैचरल हेयर डाय की तरह काम करते हैं नारियल के छिलके की भस्म तो बहुत ही जादा फायदे मंद है मैं तो हमेशा जो मेरे बालों कुछ बाल जो सफेद हैं कहीं कहीं से सफेद हैं आज तक मैंने बजारवाला केमिकल हेयर डाय इस्तेमाल नहीं किया है इसी ही भस्म को मैं रख लेती हूँ एलोवीरा जेल के साथ लगाएं नारियल के तेल क साथ आप सिर्फ सफेद जहां जहां सफेद बाल है वहां पर हलकीशी टचिंग करें खास कर जब हम कहीं बाहर पाटी वाटी में जाते ना और कुछ बाल हमारे सफेद दिखते हैं तब आप इस तरह से अपने सफेद बालों को काला कर सकते हैं एक बार करके देखिएगा आपक सफेद बालों को काला करने में काम आती है बावासीर की परिशानी को जड़ से समाप्त करती है अच्छा ठंडा ठंडा फ्रीज का दही लिया है ताकि पेट में ठंडा कर रहे इस रिमेडि को जिन्हें भी बावासीर है पाईल से दोस्तों उन्हें सुबह के समय लेना है खा चाय, कॉफी, पीने के आधा घंटा पहले खाली पेट लेना है, फ्रेश होने के बाद आपिसे ले, बढ़िया थंडा दही लिया है, वन फोर्स टीस्पून ये पाउडर डालना है दोसों, और दही के साथ बढ़िया खाले, मठे के साथ डाले, चाथ बटर मिल के साथ आपिस गरम चीजों का ज्यादा सेवन नहीं करना चाहिए, दही की तासीर बहुत ही थंडी होती है, तो दही में नारियल के छिलकों की जो हमने भस्म तयार की है, इसे आपको मिलाना है और फिर खाना है, आप चाहें तो फिर इसके बार थोड़ा सा पानी भी पी सकते हैं, खाली प की चीज नहीं है, कि अरे हमें कुछ नुकसान नुकसान वाली कोई भी चीज नहीं है, तो आधा कटोरी दही ली है, इसमें मैंने चोटी चमज, आधी चोटी चमज से कम डाला है, आप 1 फोर्थ टीस्पून ही डाले, और दही में अक्छी तरह से आप मिक्स कर लें और फिर कि आप बालों पर लगा सके हैं, तो इसे लें, उसके आप पानी पी सकते हैं दोस्तों, और वैसे भी जिन्हें पाइस रहता है, उन्हें ठंडी चीजोंका सेवन जरूर करना चाहिए, पपीता खाना चाहिए, ताकि कॉंस्टिपेशन ना रहा है, कॉंस्टिपेशन की समझ बूंदे नारियल के तेल की डाली है, और इस भस्म को लेना है, और ये हमारा बजार से भी अच्छा हेर डाय बनकर बिलकुल तयार है, बस सफेद बालों में आप लगा लें, सफेद बाल की समस्या भी हल होगी, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शिखास किचन चै कैसा लगा झाल।